आप देख रहे हैं टेक बार और आज आप लोग से हैं बात करने वाला हूँ वीवो X50 प्रो और वीवो X50 के फुल कैमरा रिव्यू के बारे में उससे पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ मैं एक वीवो X50 प्रो जो हूँ गिववे कर रहा हूँ आपने से कोई विग बंदा जीत सकता है तो डिस्क्रिप्शन में आपको ग्लीम की लिंग मिल जाएगी आप वहां से एंटर कर सकते हो आप बात करते हैं इस X50 प्रो के कैमरा सिस्टम के बारे में आप लोग ने बहुत सुना होगा इन दिनों में जिंबल कैमरा सिस्टम इसके देखने हो मिलता है तो उससे पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि एक गिंबल होता क्या है गिंबल जो है जो मुवी बनात कि पूरे टाइम जो एक मोटर है जो पूरे कैमरे को सीधा रखेगी जो आप कितना भी भागो अगर आप इनी सारी चीजों को इस कैमरा सिस्टम के अंदर लेकर जाते हो तो मैं आप लोग को दिखाता हूँ एक्स फिफ्टी प्रो का जो ऊपर वाला कैमरा आना जो बड़ा जब इमेज खीचोगे तब भी काम कर रही है आज से पहले कुछ भी ऐसा नहीं आया था मैं आप लोग को दिखाता हूँ आइफोन 11 प्रो मैक्स इसके साथ में रखता हूँ और दोनों की कैमरा एप खोलता हूँ और दोनों को ऐसे से हलकालका मूव करता हूँ आपको जो व पूरा अंधेरा कर देता हूँ और एक हाथ में आइफोन और एक हाथ में वीव एक सिफिटी प्रो लेता हूँ मैं और मैं जानमुच के दोनों फोन को हिलाता हूँ और आप देखना मैं फोटो शटर पे क्लिक कर दिया है मैंने फोटो हीचने के लिए और मैं आप लोग को दोनों फोन की फोटो कोल कर दिखाता हूँ, वीवो की फोटो आपको पूरी शार्प दिखेगी, कम से कम इसके अंदर शेक नज़र आएगा, वही पर आईफोन में तो आपको पूरी बलर फोटो नज़र आएगी, हिलते होए मोशन बलर के साथ, यह चीज जो है, बहुत ही बड़ी है, और यही इस चीज को खास बनाता है, खास कर इस जिंबल कैमरा सिस्टम को, तो यह बहुत ही बड़ी चीज है, दूसरी बात मैं आप लोग को बताता हूँ, आपने काफी बार देखा होगा, अगर आप भागते हो तो बहुत ही स्टेबल वीडियो नहीं रिकॉर्ड होती, अगर आप इस वीवो X50 Pro में इस गिंबल कैमरा सिस्टम के साथ जगर होगे, तो आप देखो कितनी जादा स्टेबल वीडियो रिकॉर्ड होती है, तो यह एक और प्लस पॉइंट है, अगर आप इसका टायर भी देखते हो ना, बिल्कुल स्टॉप करके टायर को और पूरी डिटेल कैप्चर की है, यह बाकी फोनों में पॉसिबल नहीं हो पाता है, इस मोड ने ऐसा क्या किया है, शुटर स्पीड को बहुत ही ज़ादा मतलब बढ़ा दिया है, इससे एक फ्रेम को वो स्टॉप कर पाया, और ऐसी फोटो तब पॉसिबल हुई है, यह मुझे बहुत इंप्रेसिव लगाता, सोचा आप लोग को बता दूँ, थोड़ा सा कैमरा सिस्टम के बारे हम बात करते है, जो X50 Pro NIS के अंदर हमें, एक 14MP का में कैमरा देखने हो मिल जाता है, IMX598 है, जो की कस्टमाइज सेंसर है, कस्टमाइज यहां पर लगा लोग की जो लाइट को लेकर बहुत जादा सेंसर्टिव है है, मुझालब लो लाइट बहुत अच्छी कैप्चर करेगा, एक और हमें कैमरा देखने हो मिल जाता है, 8MP का, जो की सूपर वाइड एंगल है, आप अल्टर वाइड एंगल फोटोस कीच सकते हो, एक और हमें देखने को मिल जाता है, 13MP का बोके कैमरा, और एक और नीचे की तरफ जो है, आट मेब पिक्सल का टेलिस्कोपिक लेंच देखने को मिल जाता है, एक तो मैंने नोटिस किया था कि, आई फोकस की पूरी एनिमेशन आती है, बड़ी सही लगता है, एफसे एनिमेशन को चेंज भी कर सकते हो, और ऐसी है आब हम लाइव फोटोस भी खीच सकते है, एसी कि मैंने फोटो कीची और गैलरी में अगर मैं जाता हूँ, तो लाइव फोटो के अगेप्चर हो जाती है, ये भी अच्छे फीचर है, अब आप लोग को मैं कैमरा सेंपल दिखाता हूँ, ये सबसे पैली फोटो जो है डाइनमिक रेंज टेस्ट करने के लिए खीची थी, अब मैं जहां पर खड़ा हो ना, यहां पर बिल्कूल भी लाइट नी थी, और जो बैगराउंड है वो पूरा डेलाइट वाली सिच्वेशन थी, अब यहां पर इसने काम बहुत अच्छा किया है, क्योंकि यहां पर स्किन टॉन को बिल्कूल सही तरीके से ब्राइट रखा है, और बैगराउंड के अंदर वी मैं डिटेल देख पा रहा हूँ, इसी को और फर्दर टेस्ट करने के लिए मैंने ऐसी एक बिल्डिंग की फोटो खीची है, सन के अगींस्ट, इसने सन को बहुत अच्छे से एक्सपोस किया है, और साथ के साथ जो डिश लगी हुई है, मैं इस पर जूम करकर आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको एटेल लिखा होँ भी दिख जाएगा, तो यहाँ से क्लीर हो जाता है कि डाइनमिक रेंज अच्छी है, अब सेकिंड फोटो मैंने डीटेल टेस्ट करने के लिए खीचीती है, मेरे पूरे अपार्टमेंट की है, अब यहाँ पर मिज़दार बात यह है कि हर एक फ्लोर की डीटेल में देख सकता हूँ, और ऐसी आर्टिफिचल की भी आप लोग को दिखाऊँ, यहाँ पर भी जो आप बहुत सारी डीटेल हमी देखने को मिल जाती है, अब नेक्स फोटो जो है पोट्रेट शोट है, अब यह मैंने आर्टिफिचल लाइटिंग कंडिशन में खीचा है, बिल्कुल स्टूडियो लाइट के अंदर, आप देख सकते हो, पीछे जो है एस डिटेक्शन बिल्कुल इसने ठीक रखी है, अच्छा खासा ब्लर भी है, ब्लर को कम जादा भी कर सकते हैं फोटोस कीशते समय, और बाद में भी आप कम जादा कर सकते हो पोस्ट प्रिसेसिंग के अंदर, अब मुझे हाँ पर स्किन टोनी बहुत जारा पसंद आई है, और स्किन के उपर इनफ डिटेल भी मैंटेन करकर रखी है, सिमिलरली मैं डेलाइट के बारे में बोलना चाहूँगा, यहाँ पर भी इसने एज डिक्शन बिल्कुल ठीक ही रखी है, जब तक आप बहुत जादा बलर नहीं बढ़ा देते, और जैसे ही हम बहुत जादा बलर भढ़ाते है, तो मैंने इसकी थोड़ी बढ़ एजडिक्शन फेल होते वे देखा है, तो यह भी चीज़ ध्यान देने वाले नहीं, तो 90% जो है इसका बिल्कुल ठीक ही रहती है, अब नेक्स फोटो जो है, मैंने सूपर वाइड एंगर लेंज से कीची है, और भाई मैं सीरियसली इंप्रेस हुआ हूँ, एक इसकी डाइनमिक रेंज मुझे टू गुड लगी, और एक्सपोजर कितना कमाल का इसने रिकॉर्ड की है, मैं बहुत हहरान हो रखा हूँ, पेड़ी की तरफ देखो बिल्कुल कॉर्नर स्ने, एक तो खासकर कर्फ फोटो आजाती है ना, जब हम अल्ट्रावाइडें के लेंज से कीचते है, ये दो फोटो मैं आप लोग को दिखाता हूँ, मस्ट परस्पेक्टिव बनता है, और ये फिल्टर मुझे बहुत ही ज़ादा कमाल का लगा है, अब नेक्स फोटो जो है मैक्रो लेंज से मैंने खीची है, अब ये अर्टिविशन लाइटिंग कंडिशन में खीची हुई है, उसके अकॉर्डिंग मैं बोल सकता हूँ कि अच्छी फोटो आई है, अब मैं आप लोग को थोड़ी बहुत लो लाइट फोटोस दिखाता हूँ, मैंने दो-तीन खीची थी, और जातर इसने मुझे इंप्रेस किया है, चाहे मैं अगर किसी एक लाइट सोर्स होता है, उस फोटो के अंदर उसको भी बहुत अची से एक्स्पोस करता है, और ओविसली जो जिम्बल कैमरा सिस्टम है, वो तो एक बेनेफिट है ही, चुकि शार्प से इसकी फोटोस लेकर आता है लो लाइट के अंदर भी, तो यहाँ पर यह लो लाइट इसकी सबसे बड़ी हाईलेटिंग पॉइंट है, अगर मैं इसको किसी भी फोन से कंपेर करता हूँ तो, और अगर मैं फ्रेंट कैमरा के बारे हैं बात करूँ, तो 32 मेगा पिक्सल का देखने हो मिल जाता है, अब पिक्सल तो एनफ है, मैं इसकी थोड़ी बहुत आप लोग को कैमरा सेंपल दिखाता हूँ, इसकी डेलाइट बहुत ही अच्छी रहती है, मुझे अच्छी बात लगीगी, आर्टिफिशल लाइटिंग कंडिशन के अंदर भी ना, बहुत ही अच्छी और शार्प सेल्फी जे खीच पाता है, इम इस प्रस्सिंग काफी कमाल गी रहती है, स्टिल अगर मैं हाँ पर आप लोग को बताऊं लो लाइट के अंदर, तो यहाँ पर लो लाइट के लिए भी नाइट मोड देखने मिल जाता है, सेल्फी के अंदर, तो यहाँ से थोड़ी सी एनाइंच्मेंट ज़रूर हो जाती है, सिमिलरली पोट्रेड मोड भी इसका बिल्कुल ठीक रहता है, और मुझे कोई शिकायत नहीं है, यहाँ पर विसके फ्रेंट कैमेरे के अंदर काफी सही रहता है, एक और मोड है, AI सूपर मून, उसकी मैं आप लोग को थोड़ी सी फोटोस दिखाता हूँ, जो मेरे को इंटरनेट पे मिली थी, मुझे बहुत इंटरस्टिंग आउटपुट लगा, तो इसलिए आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ, मैं खुद भी खीश लेता, बट क्योंकि डेली हम बहुत बारिश है आजकल, तो ऐसा मून नहीं हा रहा है, तो मैं सोचा आप लोग के साथ शेयर करूँ कि ऐसी फोटोज भी पॉसिबल है, अगर मैं बात करूँ इसकी वीडियो केपलिटी इसके बारे में, तो यहाँ पर रहना में मल्टिपल ओप्शन्स देखने को मिल जाते हैं, जो मुझे दिखे बहुत ही इंट्रस्टिंग से, मैं आप लोग को दिखाता हूँ वीडियो बोके, आजकल हमें बहुत सारे फोन में देखने को मिल रहा है, बट इसने इंप्लिमेंट बहुत अच्छा किया हुए, और एस डिएक्षन तो हर किसी की वीडियो बोके में फेल होती है, इसकी मामली से मुझे फेल होती ही दिखी थी, बट बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है इन जनरल, अब यहां पर रहना इस वीडियो के अंदर भी एक आर्ट फिल्टर देखने को मिलता है, जिसके अंदर सिर्फ सब्जेक्ट जो है कलरड रहेगा और बैगराउंड जो है ब्लैकन वाइट हो जाएगा, और आप लोगकों में एक वीडियो सेंपल भी दिखाता हूँ, उसके अंदर ना ओडियो पर सथा ध्यान देना, कि आप लोगों से में पूरा शेयर करूं मिर को बताना कि आप लोग को कौन सा फीचर जादा पसंद आया है, मुझे तो फोन बहुत ही इंट्रस्टिंग लगा और मैं कह सकता हूँ कि मेरे साब से बेस्ट कैमरा फोन अभी के लिए फिला लिए खासकर फीचर्स के अंदर और ओवर जो इमेज प्रसेशिंग और जिसक अंदर जिम्बल कैमरा सिस्टम डाल दिया है, यह तो इसको बिल्कुल नेक्स्ट लेवल ले जाता है, तो भाई मेरी पूरे रेकेमेंडेशन है इसको, अगर आप कैमरे के लिए फोन डून रहे हो, तो इसकी तरफ आप जरूर देख सकते हो, और यहाँ पर वीडियो खतम जाती है, आप गिवर में भी एंटर कर सकते हो, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो, तो लाइक करकर जुरू जाना है, और सब्सक्राइब करके हमारी टेगिंग जान कर लो, क्वालिटी भी रखते है, अगर मिलते हैं, थैंक्स ववाचिंग.